Hello everyone and welcome back to YouTube channel Ashutalks. आज के इस वीडियो में मैं आपको TCS की तरफ से ही बहुत ही अच्छी ऑफ कैंपस ड्राइव के बारे में बताने वाला हूँ। ये जो हायरिंग आ रही है 2021 एंड 2022 पास आउट बैच के लिए आने वाली है। एंड अगर आप TCS बीपीएस हायरिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो वीडियो का एंड तक जरूर देखें, क्योंकि पूरी डिटेल में मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है, कब आपका यहाँ पे आपको जाना होगा इंटरव्यू के लिए, वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है। तो बहुत ही अच्छी ड्राइव अपॉर्चुनिटी आप सभी कैंडिडेट्स के लिए। कौन सी लोकेशन पे कौन से डेट पे जाना है, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है, ए टू जेड सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। डिटेल हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके उस बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ताकि आपको हर नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल पे आपको कुछ recent off campus drive videos देखने मिल जाते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज देखने मिल जाती है, तो आप उन अपॉर्चुनिटीज में भी अप्लाई कर सकते हो। काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज आप सभी के लिए शेयर की गई है। ओके, सो जैसे कि आप देख सकते हो TCS की तरफ से बीपीएस हायरिंग स्टार्ट हो गई है, जहां पर आप देख सकते हो inviting arts, commerce and science graduates of 2021 and 2022 to make the big move with TCS BPS hiring. तो इस नाम का, इस हायरिंग का नाम है TCS बीपीएस हायरिंग, जहां पे 2021 and 2022 pass out batch apply कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर ली जाए तो अगर आप एक फुल टाइम ग्रेजुएट हो, बीकॉम कंप्लीट किया आपने, बीए कंप्लीट किया है, बीएएफ किया है, बीबीआई किया है, BBA, BBM, BMS, BSc, BCA, BCS, इनमें से कोई भी ग्रेजुएशन कोर्स कंप्लीट किया है, 2021 एंड 2022 पास आउट बैच से आप बिलोंग करते हो तो आप इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हो। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपके कोई फ्रेंड्स है, फैमिली है, जो भी इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बैठते हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हो ताकि वो भी इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर पाए। ओके, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट्स टू कैरी के बारे यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है कि कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको वॉक इन ड्राइव के टाइम कैरी करना होगा। एक यहाँ पे TCS का जो ऑफिस है वहां पे आपको जाना होगा, आपके सिटी में जहां पर भी लोकेशन दी जाएंगी वहां पे आपको जाना होगा एंड यहाँ पे आपको आगे प्रोसीड करना होगा। तो वहां पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स ले जाने होंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कैरी करने होंगे। सो वो कौन से डॉक्यूमेंट्स है? पहला आता है latest passport size photograph. Passport size photograph आपको कैरी करना होगा आपकी, साथ साथ TCS Application Form. अब गाइस TCS Application Form क्या होता है? TCS का एक प्लेटफॉर्म होता है TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल, जहां पर आपको अपनी पूरी डिटेल्स ऐड करनी होती है कि आपको कैसे TCS का अकाउंट क्रिएट करना होता है। ओके, ये सभी चीजें के लिए आपको एक रेफरेंस वीडियो बताता हूँ। आप हमारे जैसे चैनल पे जाते हो एंड यहाँ पे सर्च करते हो TCS next step portal. Okay, so इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया आप सभी के लिए, जहां पे आपको स्टेप बाय स्टेप पता चल जाएगा कि किस तरह से आपको अकाउंट क्रिएट करना है। ये जो वीडियो देख रहा है आपको TCS NQT next step complete registration process, ये वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप जो है अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। ओके, मैं आपको वीडियो भी ओपन करके दिखा देता हूं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे।
ये TCS की एक वेबसाइट होती है, उस पर आपको जाना होता है एंड यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट करना होता है जिसमें आपकी पूरी डिटेल्स होती है। ओके, यहाँ पे आपकी पूरी डिटेल्स होती है, डिटेल्स के थ्रू जो है आप आपकी डिटेल्स TCS के पास चले जाएंगी। ओके, सो ये आपको फिलअप करना बहुत ज्यादा मैंडेटरी है। ओके, तो ये आप कर लेना। उसके बाद आ जाता है आपके सामने रिज्यूमे। रिज्यूमे इंपॉर्टेंट है, तो आपको अपना रिज्यूमे तो कैरी करना ही होगा अगर आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो। फिर गवर्नमेंट फोटो आईडी में Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport, voter ID, इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट कैरी कर सकते हो। टेंथ मार्कशीट का passing certificate, twelfth marksheet and passing certificate, आपने जो भी ग्रेजुएशन कोर्स कंप्लीट किया है सभी के semester wise marksheet. Okay okay फिर graduation degree certificate, provisional degree certificate and course completion certificate जो होता है वो आपको यहाँ पे कैरी करना होगा। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बार बार चेक होता है, तो अगर आप एलिजिबल होंगे इस अपॉर्चुनिटी के लिए तो ही आपको सिलेक्ट किया जाएगा, वरना आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन टाइम की बात कर ली जाए 9:30 AM से 12 PM का आपका टाइम होने वाला है रजिस्ट्रेशन का, तो उस समय में आपको यहाँ पे आ, आ, यहाँ पे आपको पहुंचना होगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो please refer to the subsequent pages to know more about walk in drive schedule, eligibility criteria, role and work timing related. तो ये सभी जो डिटेल्स है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो रोल की बात कर ली जाए back office operation, data processing का आपको रोल देखने मिल जाता है, जिसमें आपका डाटा प्रोसेसिंग, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आपका वर्क होने वाला है। वर्क टाइमिंग की बात कर ली जाए 24/7 वर्किंग एनवायरनमेंट रहने वाला है, जहां पे रोटेशनल शिफ्ट होने वाली है, साथ साथ आपकी नाइट शिफ्ट भी हो सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हो TCS Application Form बहुत ज्यादा मैंडेटरी है, जिसके ऊपर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है। हमारे चैनल पे ऑलरेडी वीडियो है जो कि मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाकर आप TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल के लिए अप्लाई कर सकते हो। ओके, यहाँ पे वेबसाइट एंड प्रोसेस भी दी गई है, अगर आप ये आपको यहाँ समझ में आता है तो आप यहाँ से भी आ, कर सकते हो, या तो अगर आपको रेफरेंस के लिए वीडियो चाहिए तो आप हमारा वीडियो भी चेक कर सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, three years graduation course 2021 and 2022 pass out batch. साथ साथ यहाँ पे 60% का क्राइटेरिया दिया गया है, टेंथ में, ट्वेल्थ में एंड ग्रेजुएशन में आपके 60% से अबाव होने चाहिए। एंड अगर आपके लेस देन 60% हो जाते हैं तो आपको two rounds of selection process के थ्रू जाना होगा। सबसे पहला इंटरव्यू एंड टेस्ट, तो ये दोनों मैंडेटरी है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन देख सकते हो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, कोई भी एक्टिव बैकलॉग्स नहीं होने चाहिए। एक्टिव बैकलॉग्स मतलब जिस समय आप अपॉर्चुनिटी में हायरिंग के लिए अप्लाई कर रहे हो, आप वॉक इन इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, उस समय आपका कोई भी बैकलॉग नहीं होने चाहिए, कोई भी आपका गैप या ब्रेक्स नहीं होने चाहिए एजुकेशन में। आपका जैसे थ्री इयर्स का ग्रेजुएशन कोर्स है, थ्री इयर्स में ही होना चाहिए। एंड यहाँ पे मैक्सिमम 24 मंथ का यहाँ पे एक्सीड किया गया है, आपको गैप दिया गया है, अगर गैप होता है तो आप अलाउड है। ओके, वर्क एक्सपीरियंस की बात कर ली जाए, फ्रेशर्स के लिए अपॉर्चुनिटी होने वाली है, एंट्री लेवल रिक्वायरमेंट होने वाली है। ओके, एंड यहाँ पे एज क्राइटेरिया भी है, मिनिमम एज आपकी 18 होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 28 इयर्स होनी चाहिए। ओके, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो PDF है, तो ये PDF मैं आपको हमारे Telegram Channel पे शेयर कर दूंगा। Telegram Channel के लिंक आपको सभी को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। जहां पे आप देख सकते हो 16 नवंबर में रांची में होने वाला है, रांची का यहाँ पे आपको एड्रेस देखने मिल जाता है।
ओके, फिर 16 नवंबर को नोएडा में भी होने वाला है, 17 को भी नोएडा में होने वाला है, 18 19 को लखनऊ में होने वाला है। ओके, 14 नवंबर बेंगलुरु, 15 नवंबर बेंगलुरु, चेन्नई 15 नवंबर, तिरुनेलवेली 15 नवंबर, त्रिची 16 नवंबर। ओके, इस तरह से सभी जो स्टेट्स है वो यहाँ पे आपको जहाँ पे जो भी सिटी में ड्राइव होने वाले हैं एंड उनके लोकेशंस आपको देखने मिल जाते हैं। अगर आपको ये PDF डाउनलोड करना है तो आप हमारे Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। ओके, देख सकते हो सलेम, कोयम्बटूर, तिरुनेलवेली, ओके, सूरत, अहमद अहमदनगर, आनंद, औरंगाबाद, रायपुर, राजकोट, धुले, अमरावती, जबलपुर, सांगली, नागपुर, पुणे, सोलापुर, नासिक, बहुत सारी लोकेशन है यहाँ पे, पंढरपुर, नांदेड़, इस तरह से मल्टीपल लोकेशंस दी गई है एंड डेट्स भी दी गई है। जैसे आप देख सकते हो नागपुर लोकेशन पे ट्वेंटी थर्ड नवंबर है, सॉरी नागपुर में ट्वेंटी सेकेंड नवंबर है, पुणे में ट्वेंटी थर्ड नवंबर है। एंड यहाँ पे आपको देख सकते हो TCS ऑफिस जो है मिहान में, वहां पे सभी के यहाँ पे लोकेशंस, डेट सभी चीज दी गई है। तो आपको मैंडेटरी क्या है, सबसे पहली चीज TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पर आपको रजिस्टर करना होगा। अगर आपको TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल के रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मैं फ्रेश वीडियो आप सभी के लिए बना के दे सकता हूँ। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। साथ ही साथ यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म क्रिएट करना एंड ये जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है ये डॉक्यूमेंट्स कैरी करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले। सो आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आया हो एंड इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना। इस अपॉर्चुनिटी को काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको देखने मिल जाती है। Thank you.